नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sonu Singh और आप देख रहे हैं Sonu Singh PPTwale. आज की इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं importance of human resource management, जिसको हम IMPORTANCE OF HRM भी बोल सकते हैं, शॉर्ट में HRM बोला जाता है। ठीक है, तो लास्ट देखना आप इस video को ताकि आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाओ। तो इस पूरी video में हम डिस्कस करेंगे क्या होता है HUMAN RESOURCE MANAGEMENT और क्या होते हैं इसके इंपॉर्टेंस, क्यों ज़रूरी होता है HUMAN RESOURCE MANAGEMENT किसी भी organization में। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं HUMAN RESOURCE MANAGEMENT क्या होता है। आप किसी भी कंपनी में काम करते हो या आपके पापा काम करते हैं, आपके फ्रेंड्स काम करते हैं, तो उस कंपनी में एक HRM डिपार्टमेंट होता है या एचआर डिपार्टमेंट भी बोलते हैं उसे। उनका काम क्या होता है? उनका काम होता है जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, जो भी ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, उन सबकी देखभाल करना। देखभाल करना एज इन उनको हायर करना, उनकी समस्याओं को सुनना, उनको training development करना, उनको अच्छी कंपनसेशन देना, उनकी परफॉर्मेंस देखना, उनको कहीं पे ट्रांसफ़र करना है तो ट्रांसफ़र करना। ठीक है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट करता है। तो इसलिए HRM को बोल दिया जाता है एक ऐसी प्रोसेस जिसके ज़रिए, HRM एक ऐसी प्रोसेस है जिसके ज़रिए जो भी लोग हैं ना, जो भी organization में लोग हैं या वर्कफोर्स कह सकते हो, पर्सोनल कह सकते हो, उनको मैनेज किया जाता है। उस प्रोसेस को बोलते हैं HUMAN RESOURCE MANAGEMENT। ठीक है, इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे मैंने बताया, बताया आपको रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन, परफॉर्मेंस अप्रेजल या performance management बोल सकते हो, और training and development, compensation, conflict management, बहुत सारी चीज़ें आती हैं इसके अंदर। ये इसके Functions होते हैं। ठीक है, तो ये होता है HUMAN RESOURCE MANAGEMENT। क्योंकि हम सबको पता है कि किसी भी organization में एम्प्लॉयज़ ही होते हैं जो उस organization की सक्सेस या उन, उसके फेलियर को, मतलब उसके फेलियर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अगर एम्प्लॉयज़ आपके अच्छे हैं तो वो अच्छा काम करेंगे, अच्छी चीज़ें करेंगे, अच्छी अच्छी चीज़ें डेवलप करेंगे, अच्छी अच्छी चीज़ें इनोवेट करेंगे, ताकि आपकी organization क्या होगी, इनोवेट होगी और ग्रोथ की तरफ जाएगी। तो इसलिए एम्प्लॉयज़ पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। इसलिए उनको मैनेज करने के लिए एक डिपार्टमेंट बनाया गया है, HUMAN RESOURCE MANAGEMENT department या HRM डिपार्टमेंट या एचआर डिपार्टमेंट, सारे सेम होते हैं। ठीक है, या पर्सोनल डिपार्टमेंट, सब सेम होते हैं। अब डिस्कस करते हैं क्या होती है इंपॉर्टेंस HRM की। अब किसी भी चीज़ की आपको इंपॉर्टेंस जाननी है ना, उस चीज़ को हटा के देख लो। जैसे कि होता है ना कि मेरी, आपको मेरी इंपॉर्टेंस नहीं पता, अगर मैं आपकी लाइफ से चला जाऊंगा या चली जाऊंगी तो आपको मेरी इंपॉर्टेंस तो चली जाऊंगी, एज इन उस चीज़ को हटा के देखो पहले। ठीक है, तो organization में से HUMAN RESOURCE MANAGEMENT को हटा के देखो कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। उन्हीं प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए HUMAN RESOURCE MANAGEMENT ज़रूरी होता है, इसलिए वो इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए उसकी नीड होती है organization में। तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं? रिक्रूटमेंट में प्रॉब्लम आ सकती है कि किस बंदे को रिक्रूट करना है, कौन कैपेबल है, कौन नहीं है, ये सब कौन करता है? HUMAN RESOURCE MANAGEMENT ही तो करता है। उसके बाद क्या आ सकती है? उसके बाद आ सकती है कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं organization में। Conflict management कौन करता है? HUMAN RESOURCE MANAGEMENT करता है। तो कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं organization में बहुत ज़्यादा। job allocation में दिक्कत हो सकती है कि कौन से एम्प्लॉय को कौन सी जॉब पे रखना है, है ना, job allocation, कौन सी जॉब सौंपनी है उसे।
वो नहीं पता चल पाएगा HUMAN RESOURCE MANAGEMENT नहीं होगा तो। जो पर्सोनल्स हैं, जो भी आपके वर्कफोर्स है, उनकी प्रोडक्टिविटी पे इफेक्ट पड़ेगा कि अगर उनको किसी ट्रेनिंग की ज़रूरत है, उनको किसी इंप्रूवमेंट की, किसी डेवलपमेंट प्लान की ज़रूरत है, अगर वो HRM नहीं होगा आपके organization में तो आप वो चीज़ नहीं देख पाओगे, है ना। तो उनकी प्रोडक्टिविटी पे फर्क पड़ेगा और अल्टीमेटली आपके organizational Goals इफेक्ट होंगे इसके कहीं ना कहीं, है ना। फिर एम्प्लॉय का एब्सेंटिज्म भी बढ़ जाता है कि जब उनका मोराल ऐसे डाउन होता है, उनको मोटिवेट करने वाला कोई नहीं होता है, तो उनका एब्सेंटिज्म बढ़ता है भाई, वो छोड़ के टर्नओवर भी बढ़ जाता है, वो छोड़ के चले जाते हैं organization, है ना। तो इसलिए HUMAN RESOURCE MANAGEMENT बहुत ज़रूरी होता है organization में, इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है इन सब प्रॉब्लम्स को भी सॉर्ट आउट करने में। तो यहाँ पे हम कुछ इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे, कुछ नौ इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे। अभी मैंने जो चीज़ें बताई ना उसमें से ही पॉइंट्स आएंगे ये, और साइड में आते रहेंगे। आप नोट करना चाहो नोट कर देना। और मेरे पास ये नोट्स है, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा एक पीडीएफ फॉर्मेट, इसका फोटो क्लिक करके, हैंड रिटन है ये सारे, ठीक है। तो आप वहां से भी देख सकते हो, रेफर कर सकते हो। ऑलराइट, तो फर्स्ट इंपॉर्टेंस होता है इसका achieve organizational goals by proper utilization of human resources. अगर HUMAN RESOURCE MANAGEMENT रहेगा organization में, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट रहेगा, तो ह्यूमन रिसोर्सेज का अच्छा यूटिलाइजेशन हो पाएगा और अल्टीमेटली आपके ऑर्गेनाइजेशनल के गोल्स हैं ना, जो organization के गोल्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो फुलफिल हो पाएंगे अच्छी तरीके से। इसलिए पहला इंपॉर्टेंस इसका यही हो जाता है कि आपके organization है, जो भी आपकी कंपनी है, उसके गोल्स मीट करने में बहुत ज़्यादा ईज रहती है वहाँ पे, क्योंकि HUMAN RESOURCE MANAGEMENT ही है जो आपके organization में काम कर रहे हैं, जो आपके गोल्स मीट करके दे रहे हैं आपको, ठीक है। तो फर्स्ट आ गया help in achieving organizational goals, इसलिए HUMAN RESOURCE MANAGEMENT होना चाहिए। सेकंड हो गया training & development. अब HUMAN RESOURCE MANAGEMENT अगर रहेगा organization में तो आप हर एक एम्प्लॉय की training needs को जान पाओगे। अगर किसी नए एम्प्लॉय को हायर किया है तो उसको अच्छी ट्रेनिंग दे पाओगे, उन, उसका डेवलपमेंट कर पाओगे। एम्प्लॉय को ऐसा फील होगा कि हाँ मेरी कंपनी मेरे लिए कुछ कर रही है, मेरे को ट्रेनिंग दे रही है, मेरे डेवलपमेंट के बारे में सोच रही है, ठीक है। थर्ड हो जाता है conflict management. Conflict management करने के लिए भी HUMAN RESOURCE MANAGEMENT की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अब कहीं पे भी अगर लोग काम कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है कभी भी, है ना। उसी चीज़ को मैनेज करने के लिए ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर्स होते हैं, HUMAN RESOURCE MANAGEMENT डिपार्टमेंट होता है, वो आता है सामने कि हाँ भाई दोनों लोगों को साथ में बिठाता है, बोलता है कि क्या दिक्कत हो रही है बताओ मेरे को, तो वो एक सॉल्यूशन निकालता है, ठीक है। तो HUMAN RESOURCE MANAGEMENT की इसलिए भी ज़रूरत है ताकि जो कॉन्फ्लिक्ट हो, जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स हों, उनको अच्छे से मैनेज किया जा सके, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट कई बार बहुत बड़े-बड़े रूप भी ले लेते हैं, ठीक है, इसलिए आपकी organization की इमेज पर फर्क ना पड़े, इसलिए HUMAN RESOURCE MANAGEMENT आपके organization में होना चाहिए। फोर्थ होता है establishing a healthy work culture. अब जो भी work culture है उसको हेल्दी बनाने के लिए कि हर एक एम्प्लॉय की स्वास्थ्य को देखना, स्वास्थ्य मतलब जो भी उसकी हेल्थ है उसको देखना, उसकी सेफ्टी को देखना कि अच्छे से वो काम कर रहा है कि नहीं। अगर कुछ ऐसे कंस्ट्रक्शन वगैरह वाला काम है तो वो इक्विपमेंट्स पहन के काम कर रहा है कि नहीं, ग्लव्स पहन रहा है कि नहीं, गॉगल्स पहन रहा है कि नहीं, जो प्रोटेक्टिव गॉगल्स होते हैं, मास्क पहन रहा है कि नहीं पहन रहा है, ये सब कौन देखता है? ये सब ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट देखता है। और HUMAN RESOURCE डिपार्टमेंट किस चीज़ का पार्ट है? HUMAN RESOURCE MANAGEMENT का पार्ट है। तो इसलिए HRM आपके organization कंपनी में होना चाहिए, इसलिए उसकी जरूरत होती है भाई। फिफ्थ होता है better relation between union and management. अब यूनियन जो होता है ना, वो बहुत सारे एम्प्लॉयज़ का समूह हो सकता है, समूह मान सकते हो, जो एम्प्लॉयज़ का फेवर करता है एक तरह से, कि एम्प्लॉयज़ को हर एक चीज़ सही से मिल रही है कि नहीं मिल रही है। जैसे कि आ, जैसे कि एक मान लो कि कॉलेज होता है ना, कॉलेज में क्लास होती है, क्लास का एक क्लास रिप्रेजेंटेटिव होता है कि सारी क्लास की समस्याओं को सुनता है, फिर वो फैकल्टीज या जो भी डायरेक्टर है उसके पास लेके जाता है समस्याएं। ऐसी कंपनीज में क्या होते हैं, ट्रेड यूनियंस होते हैं कि जो एम्प्लॉय की मतलब तरफ से जो भी चीज़ें हैं वो सामने रखते हैं management के सामने। तो अगर HUMAN RESOURCE MANAGEMENT रहेगा आपकी organization में, तो जो management है और जो यूनियन है उनके बीच का रिलेशन बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। तो इसलिए HUMAN RESOURCE MANAGEMENT होना चाहिए। अभी तक हमने पांच कर लिए। सिक्स्थ होता है allocating job to the right person. जैसे कि मैंने प्रॉब्लम्स में बताया था कि जब अगर HUMAN RESOURCE MANAGEMENT नहीं होगा तो आपको पता नहीं लगेगा कि कौन से मतलब एम्प्लॉय को कौन सी जॉब देनी है, कौन सा एम्प्लॉय कितना कैपेबल है उस जॉब को करने के लिए। ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट हमें ये बता देता है कि हाँ भाई ये एम्प्लॉय है, ये इसका जॉब स्पेसिफिकेशन है, ये इसका जॉब डिस्क्रिप्शन है और इसके हिसाब से ये एम्प्लॉय बिल्कुल सही बैठता है। तो वहाँ पे HRM की जरूरत पड़ रही है आपको organization में, ठीक है। तो सिक्स्थ ये हो गया। सेवंथ होता है बेटर performance management. अभी आपने एम्प्लॉयज़ को हायर कर लिया, ठीक है, HRM का काम इतना हो गया क्या, खत्म हो गया? नहीं। एलोकेट कर दिया जॉब पे? नहीं। अभी हम उनकी परफॉर्मेंस भी तो देखेंगे कि हाँ, उनकी परफॉर्मेंस कैसी चल रही है। उनके मैनेजर्स देखेंगे, ठीक है, लेकिन अगर मैनेजर्स नहीं देखते हैं, मान लो मैनेजर्स भी हमारी तरह ही निकल गए, निठल्ले निकल गए, कुछ काम ही नहीं करते हैं, तो कौन देखेगा? तो होता है HUMAN RESOURCE MANAGEMENT, जो हर एक एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस देखता है कि वो परफॉर्मेंस अच्छे से मीट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अगर अच्छे से मीट कर रहे हैं, अबव एंड बियॉन्ड बिल्कुल एकदम मस्त तरीके से मीट कर रहे हैं, तो उनको रिवॉर्ड्स एंड रिकॉग्निशन देना। अगर वो मीट नहीं कर रहे हैं तो उनको करेक्टिव एक्शन प्लान्स में डालना, है ना, उनको बहुत सारी चीज़ें सिखाना, अगर ट्रेनिंग की ज़रूरत है तो ट्रेनिंग देना, ये सारी चीज़ों के लिए भी ज़रूरत होती है HUMAN RESOURCE MANAGEMENT की। एट्थ होता है Employee benefit. अब organization में आपके एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं तो उनको कुछ पैसे दोगे या कुछ उनको जो नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि कैब सर्विसेज, कैंटीन, कैफेटेरिया, जो भी पैंट्री वगैरह, ये सारी सर्विसेज भी तो प्रोवाइड करोगे। इन सब का लेखा जोखा कौन रखेगा? इन सब का लेखा जोखा भी कहीं ना कहीं HUMAN RESOURCE MANAGEMENT ही रखेगा, क्योंकि वो ह्यूमन रिसोर्स से डील कर रहा है कि ह्यूमन रिसोर्स के साथ आने वाली कितनी भी चीज़ें हैं ना, उसका लेखा जोखा HUMAN RESOURCE MANAGEMENT के पास ही रहेगा। तो Employees benefit भी अगर आपको देने हैं सही से, उनको सही से इक्वल सैलरी देनी है सारे एम्प्लॉयज़ को, ताकि वो आगे मतलब आगे जाके हल्ला उल्ला ना करे कि हाँ भाई मेरी सैलरी कम है, इसकी सैलरी ज़्यादा है। अगर वो करना है तो HUMAN RESOURCE MANAGEMENT को अपनी कंपनी में आपको लाना पड़ेगा। और नाइन्थ होता है सबसे last, overall development of your organization. अभी HUMAN RESOURCE MANAGEMENT के जरिए आपकी organization एज अ होल भी डेवलप हो रही है, क्योंकि अगर HUMAN RESOURCE MANAGEMENT आपके एम्प्लॉयज़ का ध्यान रख रहा है, उनकी परेशानियों को सुन रहा है, उनकी परफॉर्मेंस को देख रहा है, उनके जो भी हेल्थ बेनिफिट्स हैं, जो भी नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स हैं, जो भी सारी चीज़ें उनको देख रहा है, तो आपके organization में वो एम्प्लॉयज़ अच्छे से काम करेंगे, ठीक है, और इसलिए आपके organization भी कहीं ना कहीं ग्रो करेगी, ठीक है।
तो यही था इस video में, नौ पॉइंट्स हमने कुछ डिस्कस किए हैं इंपॉर्टेंस के। साइड में आता रहा होगा, लिख लेना, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में होगा पीडीएफ, आप जाके वहां से रेफर कर सकते हो। कुछ था नहीं इस video में, तो I hope आपको video पसंद आई होगी, पसंद से ज़्यादा समझ में आई होगी आपको video. अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना, और लाइक अगर कर रहे हो, अगर आपने मन बना लिया है कि लाइक करनी है video, तो साइड में सब्सक्राइब होता है, सब्सक्राइब किए बिना मत जाना चैनल से, ठीक है। बेल आइकन आपकी मर्जी है, आप दबाना चाहो तो दबा सकते हो, नहीं तो क्या होता है ना, बहुत सारे नोटिफिकेशन आते हैं तो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग भी लगता है। तो मेरी सारी video सारे स्टूडेंट्स के लिए नहीं होती है, मैं खुल के कह सकता हूँ कि क्या पता कोई स्टूडेंट ऐसे HRM पढ़ रहा हो तो वो HRM की video देखे। मैं सेल्स की वीडियोज़ भी डालता हूँ, मैं मार्केटिंग की वीडियोज़ भी डालता हूँ, वो क्या पता आपके काम ना आए। तो बेल आइकन आपकी मर्जी है, आप दबाओ मत दबाओ, आप सब्सक्राइब कर सकते हो। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, कल को अगर आप कोई टॉपिक सर्च करते हो यूट्यूब पे जाके, आपको किसी टॉपिक में दिक्कत आती है, आप सर्च करते हो, तो जो रिजल्ट्स आएंगे उसमें मेरी video आपको पहले दिखाई देगी। अगर मेरी, मेरा काम को आपको पसंद आता है, मेरी जो भी लेक्चर्स हैं आपको समझ में आते हैं तो ठीक है, तो सब्सक्राइब कर देना। कुल मिला के बात ये थी कि सब्सक्राइब करना है आपको। ऑलराइट, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.